गाइस, इस वीडियो में बात करने वाला हूं post Office में किस प्रकार से आप एक अपना नया सेविंग अकाउंट ओपन करा सकते हैं। अगर आप post Office में अपना सेविंग अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो एक डिटेल्स वीडियो है अकाउंट ओपन कराने का, पूरा कंप्लीट प्रोसेस आपको बताने वाला हूं। कौन सा आपको फॉर्म भरना पड़ेगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, इसके चार्जेस क्या रहते हैं, कितना मिनिमम बैलेंस रखना पड़ता है और कितना इनिशियल फंडिंग करना पड़ता है, डेबिट कार्ड मिलेगा कि नहीं मिलेगा, चेकबुक मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ऐसे बहुत सारे डाउट आपके इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे और अकाउंट ओपन करने का तरीका भी मालूम चल जाएगा। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना किसी तरीके इस वीडियो को। नमस्कार, मेरा नाम मनीष प्रजापति, आप सभी का एक बार फिर से welcome एक न्यू वीडियो में। चैनल पर अगर आप पहली बार आए सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक जरूर कर देना। तो गाइस, अगर मैं बात करता हूं post Office saving account की, यहां पर एक डाउट आपका बहुत बड़ा रहता है। कुछ लोग सोचते हैं कि इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक और post Office एक ही है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Post Office अलग है और इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक अलग है। post Office saving account अलग है और इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक अलग है। पेमेंट बैंक में आप दो लाख रुपए से ऊपर नहीं रख सकते हैं, लेकिन post Office का जो अकाउंट रहता है इससे कोई लिमिट नहीं होती है। ये एक बैंक अकाउंट जैसा अकाउंट होता है, आप इसमें अनलिमिटेड लेन देन कर सकते हैं, ऐसा कोई लिमिट यहां पर नहीं होता है। तो अगर आपके लिए अपना एक नया post Office में अकाउंट ओपन कराना है तो सबसे पहले आपको बता दूं कि ऑनलाइन तरीके से अकाउंट ओपन नहीं होगा। आपको अपने किसी भी नजदीकी post Office में जाना पड़ेगा, वहां पे जाके आपको ऑफलाइन तरीके से फॉर्म भर के अकाउंट को ओपन कराना पड़ेगा। अब आपका यहां पर क्वेश्चन होगा कि जब हमारे लिए ऑफलाइन तरीके से अकाउंट ओपन कराना है तो फिर हम आपकी वीडियो क्यों देखें? तो जी बिल्कुल राइट क्वेश्चन है। आप इस वीडियो को देखने के बाद अगर अपना post Office का अकाउंट ओपन कराने के लिए जाते हैं तो आपका पांच मिनट के अंदर अकाउंट ओपन हो जाएगा। भाई इस वीडियो को ना देख के अकाउंट ओपन कराने के लिए जाते हैं तो आपके लिए काफी समस्या आएगी और हो सकता है कि एक बार में आपका अकाउंट ओपन भी ना हो। चलिए बात करते हैं अकाउंट ओपन करने की प्रक्रिया की। सबसे पहले आपको जाना है अपने किसी भी नजदीकी post Office में, वहां पर जाके बोलना है कि सर मुझे post Office का सेविंग अकाउंट ओपन कराना है। तो वो लोग आपके लिए अकाउंट ओपन करने का फॉर्म देंगे। इस फॉर्म के पहले पेज पर ही post Office वाले आपके लिए कैश डिपॉजिट करने की पर्ची भी देंगे, वो भी आपको भरनी पड़ेगी। उसमें आपको अमाउंट डालना है कि कितना रुपए आप जमा करना चाहते हैं इस अकाउंट में। अगर आप अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो आपको इस अकाउंट में पांच सौ रुपए इनिशियल डिपॉजिट करना पड़ेगा और पांच सौ रुपए ही अपने अकाउंट में मिनिमम बैलेंस रखना पड़ेगा। इस बात का ध्यान रखना, अगर बैलेंस कम होता है तो इस पर चार्जेस लगाए जाएंगे। जैसे ही आप फॉर्म भर के जमा करते हैं, फॉर्म में आपको अपने दो फोटो लगाने पड़ेंगे, आधार कार्ड का फोटो कॉपी, पैन कार्ड का फोटो कॉपी लगाना पड़ेगा और उन्हें original Aadhaar card, PAN card भी दिखाना पड़ेगा। इसके बाद आपका अकाउंट यहां पर ओपन हो जाएगा। लेकिन इंस्टेंटली अकाउंट ओपन नहीं होगा, इसमें कुछ टाइम लग सकता है, थ्री वर्किंग डे या सेवन वर्किंग डे। तो आपको दोबारा से भी जाना पड़ेगा अपने post Office में और वहां पे आपके डॉक्यूमेंट है वो आपको लेने पड़ेंगे, जैसे कि इसका चेकबुक या फिर डेबिट कार्ड या फिर पासबुक। लेकिन देखो एक बात आपको बता दूं मैं, यहां पर post Office का अकाउंट अगर आपने ओपन करा लिया है तो आप इस अकाउंट को यूपीआई से लिंक नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यूपीआई से हमारे इंडिया में वही बैंक लिंक होती है जो आरबीआई से रजिस्टर्ड होती है। post Office आरबीआई से रजिस्टर्ड नहीं है, post Office भारत सरकार की संस्था है। तो ये अकाउंट यूपीआई से लिंक नहीं होगा। अगर यूपीआई से लिंक करना है इस अकाउंट को तो आपके लिए फिर पोस्ट ऑफिस पेमेंट बैंक का भी अकाउंट ओपन कराना पड़ेगा और दोनों अकाउंट को लिंक कराने पड़ेंगे। इसके बाद आपका अकाउंट यूपीआई से लिंक होगा। बाकी देखो यहां पर आपके लिए चेकबुक मिल जाएगा, पासबुक मिल जाएगा और यहां पर जो चेकबुक पासबुक रहता है ये आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा पहली बार में। बाकी बात करते हैं अगर हम यहां पर डेबिट कार्ड की, तो आपको बेसिक सा एक रुपए डेबिट कार्ड मिलता है जिसका आपको हर साल एक सौ पच्चीस रुपए जी एस टी का चार्ज भी देना पड़ेगा। बाकी इस अकाउंट का आप नेट बैंकिंग चला सकते हैं और मोबाइल बैंकिंग भी चला सकते हैं। डॉक्यूमेंट में आपको अपने साथ में आधार कार्ड, पैन कार्ड ले जाना है। लेकिन देखो कई बार अगर आप अपने post Office में जाते हैं तो वो लोग आपसे इस अकाउंट ओपन करने की मना भी कर सकते हैं, क्योंकि जो ग्रामीण एरिया के post Office रहते हैं जहां पर इतना डेवलपमेंट नहीं हुआ है अभी, तो उनके पास हो सकता है कि अकाउंट ओपन करने की अथॉरिटी ना हो। तो आपको देखना है अपने आसपास जो भी सिटी है आपकी, या फिर तहसील है, या फिर थोड़ा सा बाजार लगता है, वहां पर आप जाएंगे तो वहां आपका अकाउंट ओपन आसानी से हो जाएगा। जैसे आपका अकाउंट ओपन हो जाता है उसके बाद आप अपने अकाउंट को इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ी समस्या क्या आएगी, कैश विड्रॉल करने की और कैश डिपॉजिट करने की। देखो जो बैंक अकाउंट होता है, किसी बैंक में अगर हमने अपना अकाउंट ओपन करा लिया तो उसका कैश विड्रॉल हम कई तरीके से कर सकते हैं। जैसे कि पहले तो हम ए ई पी एस से कर सकते हैं। जो ग्रामीण एरिया के लोग होते हैं उनके लिए ए ई पी एस काफी बेहतर सिस्टम रहता है, मतलब आधार कार्ड से पैसा निकल जाता है। लेकिन post Office का पैसा आपका आधार कार्ड से नहीं निकलेगा क्योंकि ये बैंक आर बी आई से रजिस्टर्ड नहीं है। बाकी देखो post Office में अगर आप जाते हो कभी भी कैश विड्रॉल करने के लिए या फिर अकाउंट ओपन कराने के लिए क्यों ना जाते हो, तो भाई आपको कई बार लंबी लंबी लाइन लगी मिल सकती है। मैं अपना अकाउंट ओपन कराने के लिए गया था कल, तो मेरा नंबर कम से कम यहां पर डेढ़ घंटे में आया। उसके बाद लंच टाइम हो गया तो फिर समझ लो कि ढाई घंटा लग गया। तो इस प्रकार से आपको समस्या आएगी। अगर अकाउंट ओपन करा रहे हो तो आपको सब झेलना पड़ेगा, क्योंकि post Office में काफी भीड़ रहती है। कई बार कई बार आपको लाइन में खड़ा होना पड़ सकता है और ऐसे में अगर आपको इमरजेंसी में पैसे की नीड है तो आपको समस्या बन सकती है। बाकी जो आपको यहां पर डेबिट कार्ड मिलता है, इस डेबिट कार्ड से आप एक दिन के अंदर केवल पच्चीस हजार रुपए कैश विड्रॉल कर सकते हैं और एक बार में केवल दस हजार रुपए कैश विड्रॉल कर सकते हैं। तो अगर हाई अमाउंट आपको चाहिए तो post Office में ही जाना पड़ेगा कैश विड्रॉल करने के लिए या फिर कैश जमा करने के लिए। तो अगर आपको कोई बिजनेस बिजनेस है और आपके लिए दो तीन दिन में काम पड़ता रहता है कैश विड्रॉल का, तो फिर इस अकाउंट से आप थोड़ा सा दूर रहे, आप किसी बैंक में अकाउंट ओपन कर सकते हैं। बाकी अगर आपको लगता है कि नहीं यार post Office में ही अकाउंट ओपन करना है तो आपको रोक ही कौन सकता है, आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं। बाकी post Office का अकाउंट ऑनलाइन ओपन करने का कोई भी तरीका नहीं है, आपको ऑफलाइन तरीके से ही अकाउंट ओपन करना पड़ेगा, इस बात का ध्यान रखना। अगर आप किसी बैंक में अच्छा जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कुछ बैंकों में अकाउंट ओपन करने के लिंक डाल दिए, आप क्लिक करके ओपन कर सकते हैं। बाकी आप क्या सोचते हैं post Office के सेविंग अकाउंट के बारे में, हमें comment जरूर कर देना। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।